हेलो दोस्तों, आइए देखते हैं ओम के नियम की सीमाओं के बारे में। ओम का नियम का लिमिटेशन क्या है, ओम का नियम कब फेल हो जाता है। तो आप ओम का नियम जानते हैं कि सामान्य वैद्युत परिपथ में ओम का नियम लागू रहता है। अगर सामान्य वैद्युत परिपथ है तो वहाँ पे हम जो है ओम का नियम अप्लाई करते हैं और ओम का नियम फॉलो होता है। ठीक है, अर्थात एक निश्चित ताप पर, ताप क्या हो, फिक्स हो, एक निश्चित ताप पर परिपथ में किसी चालक के सिरों के बीच का विभवांतर चालक में बहने वाली वैद्युत धारा का अनुपात नियत रहता है। टेम्परेचर क्या हो, फिक्स हो, नियत ताप हो, उस कंडीशन में किसी चालक के सिरों के बीच का विभवांतर, वैद्युत विभवांतर भी और चालक में बहने वाली वैद्युत धारा आई का अनुपात नियत रहता है, अर्थात V बटे आई बराबर नियतांक, और यह नियतांक आर के बराबर होता है, अर्थात V बटे आई बराबर आर। अगर यह पालन हो रहा है, अर्थात यह ओम के नियम का पालन कर रहा है, और ऐसे वैद्युत परिपथ को ओमीय परिपथ कहते हैं, ओमीय परिपथ कहते हैं। और ओमीय परिपथ के लिए जो ग्राफ आता है V और I के बीच में, वह सरल रेखा होता है। लेकिन प्रत्येक वैद्युत परिपथ ओम के नियम का पालन नहीं होता है। सभी वैद्युत परिपथ ओम के नियम का पालन नहीं करते हैं। ठीक है, जैसे टार्च हुआ, ठीक है, टार्च जो है उसमें सेल लगा के बल्ब आप जला रहे हैं, तो वहां पर जो है विभवांतर और धारा का अनुपात हमेशा नियत रहना चाहिए, लेकिन यह हमेशा नियत नहीं रहता है। धीरे धीरे वोल्टेज उसका डाउन होने लगता है और बल्ब बुझने लगता है, तो वहाँ पे जो है ओम का नियम फेल हो जाता है। इसके अलावा जो है द्रव्य अपघट्य हैं, लिक्विड इलेक्ट्रोलाइट होते हैं, लिक्विड इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं, निर्वात नलिकाएं होती हैं, वैक्यूम ट्यूब्स, क्रिस्टल रेक्टिफायर होते हैं, क्रिस्टल दृष्टिकारी, थर्मिस्टर, ट्रांजिस्टर और तापायनिक बल्ब जैसे डायोड ट्रायोड होते हैं, वहाँ पर भी ओम के नियम का पालन नहीं होता है, अर्थात V और I का अनुपात नियत नहीं रहता है। ठीक है, तो आप देख रहे हैं ओम का नियम जो है वह पदार्थों के विस्तृत वर्ग के लिए मान्य है। ठीक है, विद्युत परिपथों में उपयोग होने वाले कुछ पदार्थ, कुछ ऐसे पदार्थ और युक्तियां विद्यमान हैं जहां V और I की अनुपातिकता लागू नहीं होती है। ओम का नियम जो है वह पदार्थों के विस्तृत वर्ग के लिए तो सही है, लेकिन विद्युत परिपथ में उपयोग होने वाले कुछ ऐसे डिवाइस होते हैं, कुछ ऐसे पदार्थ उपस्थित हैं जहां पर V बटे आई का अनुपात लागू नहीं होता है। क्या परेशानी होती है? मोटे तौर पर अगर कहा जाए तो उसमें जो पहला परेशानी होगा वह होगा V विभव और धारा आई में अनुपातिकता समाप्त हो जाती है। जो V और I का ग्राफ एक सीधा लाइन आता था, स्ट्रेट लाइन आता है, वह स्ट्रेट लाइन नहीं आएगा, अब वह मुड़ जाएगा। ठीक है, अब एक तरफ मुड़ने लगेगा, अर्थात अनुपातिकता समाप्त हो जाती है। V और I के मध्य संबंध जो है V के चिन्ह पर निर्भर करता है। ठीक है, दूसरे शब्द में अगर कहें तो कुछ V के लिए धारा I तो V के परिमाण स्थिर रखकर इसकी दिशा बदलने पर विपरीत धारा में I के समान परिणाम में धारा उत्पन्न नहीं होती है। जैसे आप सिक्स में देखें, थ्री पॉइंट सिक्स में देखें, यह एक डायोड का अभिलाक्षणिक वक्र है। डायोड का अभिलाक्षणिक वक्र है जिसमें विभव V और धारा I के बीच में ग्राफ खींचा गया है। इसमें आप देखें यहाँ पे ऊपर जो है प्लस में मान दिखा रहे हैं और नीचे जो है माइनस में धारा शो हो रहा है और ऊपर प्लस में धारा शो हो रहा है। ठीक है, तो इसमें आप देख रहे हैं कि वोल्टेज और धारा के ऋण और धन मानों के लिए विभिन्न पैमाना नोट किया गया है। विभव जो है धन है, वोल्टेज जो है धन में है, धारा जो है पॉजिटिव है। वोल्टेज निगेटिव में जा रहा है, धारा जो है निगेटिव में जा रहा है। यहाँ पर V बटे आई का नियम पालन नहीं हो रहा है, अर्थात यह डायोड के लिए कंडीशन है जिसमें ओम का नियम का पालन नहीं होता है। ठीक है, V और I के मध्य संबंध एकमात्र संबंध नहीं है। V और I के मध्य जो संबंध होता है वह एकमात्र संबंध नहीं है, अर्थात उसी धारा I के लिए V के, के एक से अधिक मान हो सकते हैं। जैसे यहाँ देखें, विद्युत धारा और वोल्टेज के बीच में यह ग्राफ खींचा गया है, इसमें V और I के लिए अलग-अलग मान आ सकते हैं। यह अरेखित क्षेत्र है, यह ऋणात्मक प्रतिरोध क्षेत्र है। इसमें आप देख सकते हैं कि उसी धारा के लिए, उसी करंट के लिए मान अलग-अलग वोल्टेज के आ सकते हैं। ठीक है, तो यह कुछ वस्तुएं होती हैं, कुछ इंस्ट्रूमेंट होते हैं, जैसे कि liquid electrolyte, vacuum tube, crystal rectifier, thermistor, transistor, तापायनिक bulb, diode triode, जहां पे ओम का नियम फेल हो जाता है, ओम का नियम पालन नहीं होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब आगे देखते हैं गत्यात्मक प्रतिरोध के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां चर्चा की जाएगी।